नमस्कार और स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। अभी तक आपको ये सूचना मिली गई होगी कि आपका जो थ्योरी का पेपर होने वाला था वो टल चुका है। पिछली वीडियो में हमने समझाया भी आपको और नाइलिट की नोटिस भी डिस्क्रिप्शन में दे दी ताकि आप ऑथेंटिक तरीके से जान पाएँ कि आखिरकार एग्जाम कब होना है और किस तरीके से होना है। ये सारी चीज़ें हमने आपको बता दी हैं पिछली वीडियो में। जैसे ही ये वीडियो हमने डाली तुरंत कमेंट सेक्शन में कमेंट आने लगे कि सर practical एग्जाम के लिए कुछ कराइए। तो यही सूचना देने के लिए, यही चीज़ शुरू करने के लिए आज की ये वीडियो लाई गई है और इस वीडियो के साथ हम शुरुआत करने वाले हैं अपने O level एग्ज़ाम की practical सीरीज़, जिसमें हम M3R5 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। अब हम किस तरीके से कह रहे हैं ये क्वेश्चन जो हम करा रहे हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसा तो नहीं हो सकता टीचर लेके आए कोई क्वेश्चन और दे दे और कह दे भाई ये इंपॉर्टेंट है पढ़ लो, और वही क्वेश्चन एग्जाम में आ भी जाए, ऐसा तो नहीं होगा। तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि हम किस पैमाने पर निर्धारित कर रहे हैं कि ये सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो जैसा समझिए कि आपका O level का एग्ज़ाम है, ये जो संस्था इसको करा रही है वो नाइलिट होती है और नाइलिट खुद से जारी करती है 20-30 सवाल कि भाई ये पढ़ लो, ये M1 के लिए इंपॉर्टेंट है, ये M2 के लिए इंपॉर्टेंट है, ये M3 के practical एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और ये M4 के practical एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये आप ऑफिशियल साइट पे भी जाके देख सकते हैं और वो क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। और यकीन मान के चलिए आप ये 20-25 सवाल अगर पढ़ लेते हैं, सिर्फ 20-25 सवाल, तो आपके practical एग्जाम में कोई भी ऐसा सवाल आप नहीं देखेंगे जो यहाँ पर इस सीरीज़ में डिस्कस न किया गया हो। आप चाहें तो पिछली बार जो हमने क्वेश्चन कराए थे M1 M2 पे, वहाँ पर जाके देख सकते हैं और practical एग्जाम में कितना क्वेश्चन आया था वो भी जाके कंपेयर कर लीजिएगा। इससे बड़ा प्रूफ तो कोई हो नहीं सकता। तो सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन पे, देखते हैं कौन कौन से वो क्वेश्चन है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो देखिए ये एक लिस्ट है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जारी किए हैं नाइलिट ने। यहाँ पर 20 क्वेश्चन इन्होंने दिया है और कहा है कि ये आपके practical के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल हैं। अब इन्हीं सवालों को हम डिस्कस करने वाले हैं। मैं चाहूँ तो एक एक करके ये सवाल पढ़ूँ और आपको बताऊँ, पर इसमें बहुत टाइम आपका वेस्ट होगा। मैं इस लिस्ट को डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप वहाँ से पढ़ लीजिएगा कि कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। अगली जो वीडियो आएगी उसमें हम एक एक सवाल लेंगे और एक एक सवाल को अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे कि आपके लिए कौन से सवाल का जवाब किस तरीके से आपको देना है। पहली चीज़। दूसरी चीज़, जो बच्चे सीधे practical पढ़ रहे हैं वो ऐसा ना करें, क्योंकि practical पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा आधार भी होना चाहिए। तो हमने पाइथन की पूरी सीरीज़ कंप्लीट कराई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। आप 6-7 घंटे लगाकर उस सीरीज़ को अच्छे से देख लीजिए ताकि चीज़ें समझ में आए, क्योंकि देखिए practical मैं तो करा ही दूंगा और आप देख भी लोगे, मेरा वॉच टाइम भी आ जाएगा अच्छा खासा, आप practical एग्जाम देखोगे। लेकिन चीज़ें मैं चाहता हूँ आपको समझ में आए, ईमानदारी से बताऊँ। मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ कि मेरा चैनल तो चल रहा है पर आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं। तो आपको क्या करना है, पहले आपको एक आधार बना लेना है कि आप चीज़ों को समझ पाएँ। अब यहाँ पर मैं जो चीज़ें समझाऊंगा ये पुराने आधार पे ही आप तय कर पाएंगे कि आगे कैसे वर्क हो रहा है। तो आपको आज के लिए क्या काम करना है, आपको पाइथन की वो वीडियो देख लेनी है जिससे आप चीज़ों को आगे समझ पाएँ। practical तभी समझ पाएंगे जब थ्योरी थोड़ी बहुत आपको समझ में आएगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ पारंगत हो जाइए, पर थोड़ा बहुत तो पढ़ ही लीजिए ताकि मैं चीज़ें आपको समझा पाऊँ। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना है। अगली वीडियो से हम शुरू करेंगे, तब तक अपना पाइथन का बेसिक्स तैयार कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।